नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्टडी विद AKASH में। और आज मैं आपके लिए Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाया हूँ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल स्टडी विद AKASH को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। किसने हाइड्रोजन ईंधन बस और कार परियोजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो आपका एनटीपीसी है। अब आपको मैं इन सभी के फुल फॉर्म बता देता हूँ कि इन सभी के फुल फॉर्म क्या हैं, आप लिख लीजिएगा। एनटीपीसी का जो फुल फॉर्म है वो आपका है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, और एनटीपीसी से मिलता जुलता ही है एनएचपीसी का भी, national hydro electric power corporation. और बात करते हैं जीईएल का, तो जीईएल है गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। और एमपीईबी, एमपीईबी ये, ये भी जो है स्टेट के नाम पर है, जैसे कि जीईएल गोवा के नाम पर था, तो ये है मध्य प्रदेश इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा उद्योग भारत में पहली बार शीर्ष निर्यात, निर्यात क्षेत्र बन गया है? तो कौन सा बन गया है आपका? तो इसका जो आंसर है आपका रसायन और पेट्रोकेमिकल्स। तो मैं आपको बता दूं कि पिछले वर्ष अप्रैल 2019 से लेकर इसका जो काउंट किया गया है आपका जनवरी 2020 तक काउंट किया गया है। इस दौरान जो है इसके जो निर्यात में जो है तुलना जो की गई है इस अवधि में, उसमें जो वृद्धि मिली है वो कितना मिली है, 7.43% की वृद्धि हुई है। आप इस वृद्धि को ज़रूर याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि पीसीएस लेवल के जो भी एग्ज़ाम होते हैं उनमें इसी तरह के वृद्धि से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दसासील जो कैंसर की दवा दसाटिनिब के जेनेरिक संस्करण है को किस दवा कंपनी ने लॉन्च किया है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका जो आंसर हो जाएगा वो शिल्पा मेडिकेयर है। शिल्पा मेडिकेयर ने जो है लॉन्च किया है। अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कोविड फार्मा मोबाइल ऐप किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश ने। क्यों लॉन्च किया है? जैसे आपको सपोज that कि खांसी, बुखार या कुछ भी है, तो आप जिस मेडिकल स्टोर पर जाएंगे लेने के लिए, तो वो मेडिकल स्टोर वाले के पास ये ऐप होगी, कोविड फार्मा ऐप। तो ये, ये क्या करेगा, आपका फ़ोन नंबर, आपका एड्रेस सब जो है लेकर आप ये जो है गवर्नमेंट को एक, एक तरह से बोले तो गवर्नमेंट का पोर्टल है ये ऐप, तो इस पे अपलोड करेगा तो ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो गवर्नमेंट के पास चली जाएगी, तो फिर आपकी जो है जांच की जाएगी और आप पे जो है नज़र रखी जाएगी। अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, किसे भारत में हुआवेई टेलीकॉम का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है आपका क्या हो जाएगा, वो डेविड ली हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि लास्ट में मैंने बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रखा है और इंटरेस्टिंग भी है आपके लिए। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कार्यशाली पूंजी मांग ऋण एग्री डब्ल्यू सी डी एल, कार्यकाली कार्यशील पूंजी मांग ऋण की विशेष क्रेडिट सुविधा किस बैंक द्वारा शुरू की गई है? तो ये किसके द्वारा शुरू की गई है? ये इंडियन ओवरसीज़ बैंक के द्वारा शुरू की गई है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो इंडियन ओवरसीज़ बैंक हो जाएगा। तो इसका काम क्या है? ये इसलिए जो है शुरू की गई है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के दौरान जो है लॉकडाउन लगाया गया है, सभी को पता है। तो इससे जो पीड़ित जो कृषि क्षेत्र हो जाएंगे उसमें क्या हो जाएगा, राहत देने के लिए इसको शुरू किया गया है। अब बात करते हैं डब्ल्यू सी डी एल, जिसका हिंदी में जो दे रखा है कार्यशील पूंजी मांग ऋण, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? तो क्या हो जाएगा, working capital demand loan, working capital demand loan. आप इन फुल फॉर्म्स को, स्टैंडर्ड फॉर्म को लिखते चलें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये परीक्षा में आने की मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन चांस बहुत ही ज़्यादा रहते हैं इस तरह के जो है पूछे जाते हैं। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने आर्थिक मामलों का नया सचिव किसे बनाया है? तो ये भी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तरुण बजाज। अब आपको कमेंट में बताना है कि तरुण बजाज हैं कौन। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग का नया सचिव किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है सुधांशु पांडे को। ठीक है, तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सुधांशु पांडे। आपको फिर से कमेंट में बताना है कि सुधांशु पांडे जो हैं ये कौन है और इनको नियुक्त जो किया गया है यहाँ पे नया सचिव सार्वजनिक वितरण विभाग का, तो ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिकों ने किस क्षेत्र के ऊपर ओजोन परत में बने 10 लाख वर्ग किलोमीटर, यही मैंने बताया था कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इंटरेस्टिंग भी है। आप लोगों ने सुना होगा कि पोल्यूशन की वजह से जो है ओजोन में छेद होता जा रहा है, ये उसी के ऊपर एक क्वेश्चन है, रिलेटेड है, एक क्वेश्चन जो है एग्जाम में आ सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको ध्यान से पढ़िएगा। वैज्ञानिकों ने किस क्षेत्र के ऊपर ओजोन परत में बने दस लाख वर्ग किलोमीटर की परिधि वाला क्षेत्र बंद होने की घोषणा की है। तो ये किसके ऊपर बंद की होने की घोषणा की? ये आर्कटिक के ऊपर जो है बन गया था, इसी की को जो है घोषणा की है। आपने सुनने में आया था कि आर्कटिक जो है बहुत उधर जो है उसके ग्लेशियर जो है बहुत तेज़ी से पिघल रहे हैं और जब से लॉकडाउन हुआ है तब से जो समस्या है ये बहुत कम हो गई है और ओजोन में भी जो है सुधार हो गया है। और आपको कमेंट में बताना है कि ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है। मैं ऑप्शन दे देता हूँ, ओ, ओ टू या ओ थ्री। आपको कमेंट में बताना है कि ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, 28 अप्रैल को विश्व भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा? Workers memorial day. तो इसका जो सही आंसर है आपका फर्स्ट वाला हो जाएगा, वर्कर्स मेमोरियल डे। और 29 अप्रैल को जो मनाया जाता है, मैंने आपको कल करा दिया था, कौन सा मनाया जाता है? विश्व नृत्य दिवस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जियो मार्ट ने भारत के किस राज्य के कुछ जगहों पर WhatsApp order booking service launch किया है? तो ये किसने शुरू किया है? ये महाराष्ट्र ने शुरू किया है। Thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.